साइंस टेली में आपका स्वाबत है आईए नदर डालते हैं आज की खास कवरों को राहूल गांदी पर फिदा थी यह मशूर अदाकारा संबंद बनाने को थी बेताब कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष राहूल गांदी 48 वर्ष के हो चुके हैं राहूल गांदी का जनम 19 जून 1970 को नई दिल्ली में हुआ था राहूल गांदी इस उमर में भी कवारे ही है राहुल गांदी पर आये दिन कोई ना कोई नए चुटकले बनते ही रहते हैं राहुल गांदी का जहां एक तरफ दुनिया मजात बनाती है वहीं दूसरी और बॉली वुड की एक मशूर एक्ट्रेस उन पर फिला थी आपके मन में भी यह जानने के लिए उत्सुकता बढ़ गई होगी कि आखिर कौन है वो एक्ट्रेस जो राहुल गांदी को पसंद करती थी तो चलिए हम आपको बता ही देते हैं कि कौन है वो एक्ट्रेस जिसका दिल राहुल गांदी पर आ गया था ये अदाकारा हैं सैफ अली खान की पतनी और तैमूर की मा करीना कपूर सच में एक वक्त ऐसा था जब करीना का दिल राहुल गांदी के लिए धड़कता था करीना कपूर राहुल पर इतनी ज्यादा फिदा थी कि वो मैगजिन में छपे राहुल के फोटोज को घंटों तक बैटकर नहारती ही रहती थी ये हम नहीं कह रहे हैं बलकि इस बात का खुलासा खुद करीना ने एक चैट शो के दोरान किया था करीना जब सिमी गरेवाल के शो रेंडर्स विद सिमी गरेवाल में पहुँची थी उस समय उंसे ये पूछा गया था कि वो किस सेलेबरिटी को डेٹ करना चाहती है तो इसके जवाब में करीना ने राहुल गांधी का नाम लिया था करीना ने राहुल की तारीफ करते हुए कहा था कि राहुल में कुछ खास बात है जब भी मैज़िन में उनके फोटोस देखती है तो बस यही सूचती है कि उनसे बात करना कैसा रहेगा करीना ने राहुल के साथ संबंद जोडनी भी बात पर कहा था कि वो एक फिल्मी खानदान से है जबकि राहूल राजनेतिक परिवार से जुड़े हैं ऐसे में उनके साथ रिष्टा बनाना दिल्चस्प होगा वैसे करीना की ये ख्वाइश तो अधूरी ही रह गई करीना ने तो सैफ से शादी कर ली लेकिन राहूल गांदी अब तक कुमारे ही रह गई है अगर करीना राहूल से अपने प्यार का इजहार कर लेती तो आज शायद उनका भी घर बस जाता बिरो रिपोर्ट सांच टीवी दोस्तों अगर आपको हमारी ये ख़बर पसंद आई है तो इसे लाइक करें शेयर करें और अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल सांच टीवी ऐसी ही दिल्चस्प कबरों के लिए ताजा खबरों के लिए आप www.sanj.tv पर भी जा सकते हैं